Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ प्लाजो की ड्राफ्टिंग प्लस थ्योरी। हम यहाँ पर प्लाजो की ड्राफ्टिंग और थ्योरी सीखेंगे। इससे पहले भी मैंने थ्योरी के कई वीडियो जो अपने चैनल पर अपलोड की है, उनकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप जाकर वहाँ चेक कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले हम देख लेते हैं प्लाजो की थ्योरी। प्लाजो की थ्योरी में हम सबसे पहले मेथड देखेंगे कि हमें जो हमारा मेज़रमेंट है वो क्या-क्या मेज़रमेंट चाहिए एक प्लाजो बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ सबसे पहले हमारा आ जाता है प्लाजो की लंबाई। जो भी आपको प्लाजो की लंबाई लेनी हो, आपकी जो लंबाई हो प्लाजो की, वो यहाँ प्लाजो की लंबाई 40 इंच हिप। आप, आपको बस प्लाजो में हमारा जो प्लाजो की लंबाई और हिप दोनों ही मेज़रमेंट चाहिए होते हैं। इसके लिए आ जाती है प्लाजो की लंबाई। जितनी भी आपको प्लाजो की लंबाई रखनी है उसमें आप 2 इंच प्लस कर देंगे। यह हमारी प्लाजो की लंबाई है। उसके बाद हमारा आ जाता है हिप। हिप यहाँ है 36 इंच। इसके बाद हमारा आ जाता है आसन या मोड़ भाग। आप आसन और मोड़ भाग किस तरह से निकालेंगे तो देखिए यहाँ पर हिप का तीसरा भाग, हमें हिप का तीसरा भाग करना है। जैसे हमारा 36 इंच यहाँ हिप है तो हमें इसे 3 से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाएगा 12 इंच। इसके बाद हम उसमें 2 इंच प्लस कर देंगे तो जो हमारा आसन का निशान लगाएंगे वो हम लगाएंगे 14 इंच पर। तो इसके बाद हमारा आ जाता है कमर 30 इंच और मोरी हमारी आ जाती है 12 इंच। मोरी को आप अपने अनुसार रख सकते हैं। आप प्लाजो के बॉटम में कितनी चौड़ाई रखना चाहते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। इसके बाद आप यहाँ लिख लीजिए प्लाजो के लिए, इसके लिए इसके लिए हमें कपड़े को 4 भाग में फोल्ड करना होता है और प्लाजो के लिए कम से कम हमें 2 मीटर कपड़ा लगेगा। इसके बाद हम प्लाजो की लंबाई लेंथ में निशान लगा लेंगे। तो लेंथ में निशान लगाने के लिए हमें जो हमारी लेंथ है, जो हमें रेडी लेंथ चाहिए, उसमें हम 2 इंच प्लस कर कर प्लाजो की जो फुल लंबाई पर निशान लगा लेंगे। देखिए फिर इसके बाद हमें बेल्ट के लिए 2 इंच का मार्जिन रखना है। अगर, अगर आप प्लाजो के में जो कमर में ही, कमर के भाग को ही मोड़ कर यहीं पर बेल्ट लगाना चाहते हैं तो आपको 2 इंच प्लस जो है कमर का मार्जिन निकालना है। और अगर आप अलग से पट्टी लगाकर आप इसमें जोड़ेंगे जो हमारे बेल्ट की, तो आपको इसमें मार्जिन नहीं लगाना है। तो यहाँ पर देखिए ये लिख लीजिए, बेल्ट में हमें इसके बेल्ट के लिए 2 इंच का मार्जिन रखना है। इसके बाद हम मोरी का निशान लगाएंगे। ये हमारा जो बॉटम होता है इस मोरी का निशान लगाएंगे। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको नीचे से प्लाजो की चौड़ाई कितनी चाहिए। इसके बाद हम अपने निशान से कटिंग कर लेंगे। जो भी हमने निशान लगाए उसको हम कट कर लेंगे। तो देखिए मैं आपको ड्राफ्टिंग पर समझाती हूँ कि किस तरह से आपको कपड़े पर निशान लगाना है। सबसे पहले देखिए हमको कपड़े को 4 भाग में फोल्ड कर लेना है। हमने कपड़े को 4 भाग में फोल्ड कर लिया। उसके बाद अब आपकी लंबाई देखिए, आपके प्लाजो की जो भी लंबाई हो, लंबाई के लिए आप जहाँ पर अपनी नाड़ी जो सलवार बांधती है वहाँ से कमर से लगाकर नीचे तक बॉटम तक जो भी आपकी लंबाई हो वो आप यहाँ पर निशान लगा लीजिए। उसमें हम टू इंच का मार्जिन प्लस कर लेंगे। इसके बाद आ जाता है हमारा हिप का हिस्सा। तो हिप के लिए हम एक इंच का हमारा जो बंद भाग का कपड़ा है उसमें एक इंच छोड़कर हम निशान लगाएंगे। ये हमारा दोनों तरफ से प्लाजो खुला रहेगा, हमें दोनों तरफ से इसकी सिलाई लगानी होगी। तो देखिए यहाँ पर हिप के हिस्से के हिस्से के लिए हम किस तरह से निशान लगाएंगे, हमारा हिप का चौथा भाग प्लस 2.5 इंच। देखिए इस तरह से जैसे हमारा 36 इंच हिप है, हमारा हिप का जो मेज़रमेंट है वो 36 इंच है, तो उसका चौथा भाग हम उसे चार से डिवाइड करेंगे तो 9 इंच आएगा। अब 9 इंच में हम ढाई इंच प्लस करेंगे। हम इस तरह से चौड़ाई में 9 इंच का जैसे हमने ये निशान लगा दिया। इसके बाद हम मार्जिन के लिए, सिलाई मार्जिन के लिए ढाई इंच लेंगे। तो इसके बाद हम यहाँ पर ये वाला निशान जो ढाई इंच के जोड़कर लगाएंगे। तो हमने यहाँ पर हिप का चौथा भाग प्लस ढाई इंच जोड़कर इस तरह से हिप का निशान लगा लेना है। अब हिप के निशान के बाद हमने ये चौड़ाई में हिप का निशान लगा लिया है। अब लंबाई में हमें इसका आसन का निशान लगाना है। तो आसन हमारा यहाँ है चौदह इंच। यहाँ मैंने आपको बताया कि आपको आसन किस तरह से निकालना है। आपको हिप का तीसरा हिस्सा प्लस उसमें टू इंच कर देना है, तो आपको आसन का यहाँ पर मेज़रमेंट मिल जाएगा। और यदि आप ऐसा नहीं करना चाहते तो मैंने इससे पहले प्लाजो के हिप के अनुसार आसन चार्ट का वीडियो अपलो अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है। आप उसे वहां जाकर चेक कर सकते हैं या आई बटन में मैं आपको इसका लिंक दे दूंगी, तो आप वहां पर इसे देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको हिप के अनुसार आपका आसन का चार्ट मिल जाएगा, तो आप वहाँ देखकर आसानी से लगा सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ आसन का इस तरह से लंबाई पर हमने निशान लगा लिया है। हिप को हमने इस तरह से चौड़ाई में निशान लगाया है और जहाँ हमारा हिप का मेजरमेंट आया है उसके बाद ऐसे लंबाई में हमने आसन का निशान लगा लेना है। आसन का निशान लगाने के बाद हमें इस तरह से यहाँ पर गोलाई देनी है। यहाँ आसन में हमें ये गोलाई देनी है। इसी तरह हम यहाँ पर भी इस वाले हिस्से में भी ये जो हमारा भाग है यहाँ पर भी हम ऐसे ही गोलाई देंगे। देखिए इसके बाद हम हमारे देख लेते हैं मोरी का निशान। तो मोरी के लिए हमें जितनी चौड़ाई हमें चाहिए इस तरह से हम यहाँ पर निशान लगा लेंगे। देखिए जैसे हमको इतना चौड़ी बॉटम की जो हमें चौड़ाई चाहिए मोरी की इतनी चाहिए, तो हम यहाँ पर निशान लगा देंगे। और यहाँ से हम जो हमारा हिप का हिस्सा है, हिप का जो हमने निशान लगाया है, हिप के आसन का जो हमने निशान लगाया है उससे इस तरह से मिला देंगे। इस देखिए बस हमें यहाँ इतने ही निशान लगाने हैं। प्लाजो की कटिंग के लिए हमें हमारे हिप का भाग, हिप का चौथा भाग यानी हिप का हिस्सा और हमारा प्लाजो की लंबाई ये पता होना चाहिए, तो हम आसानी से अपने प्लाजो की कटिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, मैंने यहाँ पर आपको ड्राफ्टिंग पर बता दिया कि किस तरह से प्लाजो की कटिंग करनी है और आपको थ्योरी भी नोट करवा दी है। अब मैं आपको एक पेपर कटिंग पर कट करके बताती हूँ कि आपको प्लाजो को कपड़े पर किस तरह से निशान लगाने हैं और किस तरह से उसकी कटिंग करनी है। तो देखिए, हमने कपड़े को यहाँ पर इस तरह से चार भाग में फोल्ड कर लिया है। अब हमें जो हमारी बंद भाग है, हमारी बंद भाग के साइड एक इंच मार्जिन छोड़कर इस तरह से निशान लगा लेना है। ये हमें बंद भाग की तरफ से हम एक इंच कपड़ा इस तरफ छोड़ देंगे और निशान लगा लेंगे। इसके बाद हम यहाँ, ये हमारे कमर का हिस्सा है, तो यहाँ पर हम दो इंच बेल्ट के लिए, बेल्ट हम इसी में फोल्ड करेंगे, तो दो इंच आप बेल्ट के लिए यहाँ पर ऊपर निकाल दें। और अगर आपको अलग से बेल्ट अटैच करना है तो आप इसे, ये जो दो इंच का मार्जिन है वो मत छोड़िए, आप डायरेक्ट आपकी प्लाजो की लंबाई पर निशान लगा लीजिए। तो देखिए, मैंने यहाँ पर दो इंच यहाँ बेल्ट के लिए छोड़ दिया है। इसके बाद हम क्या करेंगे, उसकी लंबाई पर निशान लगाएंगे। हम प्लाजो की लंबाई पर निशान लगाएंगे, जितनी हमें प्लाजो की लंबाई है हमारी उतनी प्लाजो की लंबाई ले लेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर हिप का निशान लगाएंगे। तो हिप का निशान लगाने के लिए हमें हिप का चौथा भाग, जैसे मेरे यहाँ पर हिप का जो मेज़रमेंट है वो छत्तीस इंच है, तो हिप का चौथा भाग छत्तीस इंच का चौथा भाग हमें छत्तीस इंच को चार से डिवाइड करना है। तो चार से डिवाइड करते हैं तो हमारा आ जाता है नाइन इंच। मैंने यहाँ नाइन इंच पर इस तरह से निशान लगा लिया। इसके बाद हम नाइन इंच में ढाई इंच प्लस करेंगे। देखिए यहाँ हमने ढाई इंच सिलाई मार्जिन का प्लस कर लिया है। तो हमें इस निशान लगा लिया हिप के लिए। इसके बाद हम लगाएंगे आसन का निशान। तो आसन का निशान लगाने के लिए हम हमारे यहाँ आसन का तीसरा हिस्सा प्लस हमें उसमें टू इंच करना है। तो हमारा आसन यहाँ पर है चौदह इंच। तो इस तरह से हम आसन पर निशान लगा लेंगे। आपका कोई भी मेज़रमेंट हो, आपका हिप का तीसरा हिस्सा आप निकालिए प्लस उसमें टू इंच कर दीजिए। तो यहाँ पर आसन का निशान इस तरह से लगा दीजिए। अब इस निशान को हम सीधा कर लेते हैं। देखिए इस निशान को हमने सीधा कर लिया है। और अब हमें यहाँ पर इस तरह से एक या डेढ़ इंच की गोलाई देनी है। हम यहाँ पर आसन के यहाँ पर एक या डेढ़ इंच की गोलाई दे ही देंगे। और इसी तरह इसी तरह हमने जो यहाँ पर मेज़रमेंट देखिए, इसी तरह हमें यहाँ सामने वाले भाग में भी गोलाई दे देनी है। इसमें भी हम हल्की सी गोलाई दे देंगे। इसके बाद हमारा आ जाता है बॉटम का हिस्सा। अब बॉटम का हिस्सा हम इसके सेंटर में देखिए इस तरह से प्लाजो के सेंटर में आप निशान लगा लीजिए। आधा भाग इस तरफ, आधा भाग इस तरफ। आपको प्लाजो की जित बॉटम की जितनी भी चौड़ाई रखनी है, अगर आपको प्लाजो में बॉटम की चौड़ाई दस इंच रखनी है तो आप पाँच इंच इस सेंटर के इस तरफ और पाँच इंच इस तरफ ऐसे निशान लगाएंगे। हमने दोनों निशान लगा लिए हैं। इसके बाद हम इन्हें आसन से इस तरह से तिरछा मिला देंगे। देखिए इस तरह से हमें आसन से इन्हें तिरछा मिला देना है। दोनों तरफ के आसन से हम देखिए ये हमारा हो गया बॉटम। ये हमारा मोरी का भाग रहेगा।
ये हमारा हो गया मोरी का भाग। अब हमने जैसे निशान इनको लगाए हैं वैसे ही इनको कट कर लेंगे। आपको इसी तरह निशान आपके कपड़े पर भी लगाने हैं। अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर मुझसे सवाल पूछ सकते हैं। और अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से इसको पेपर पर अटैच कर दिया। आपका प्लाजो अब जब कपड़े पे कटिंग कर कर और स्टिचिंग करेंगे तो कुछ इस तरह से दिखेगा। ऊपर वाले भाग में हम यहाँ पर लास्टिक अटैच करेंगे। I hope आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.